तो गुड मॉर्निंग दोस्तों कैसे आप सब लोग उमीद करती हूं आप सब ठीक होंगे और और क्या आज मेरा फास्टिंग है तो आज पता है आप सब को मैं सुभा तीन वजे उठी हूं और नहा जुआ कि पुजा उजा की सब मतलब जो चढ़ाते हैं तो सब चढ़ाई औ और अभी तो बहुत टाइम हो चुका है नौ बद चुका है और बस में तभी से पुजा उजा करके और यही कप्रा वगेड़ा मिला रही थी भूग लागर आच ठीक तो यह देखे जो साड़ा कप्रा दोई थी ना वो सब मिला चुकी हूं और इसे पहले रख दूंगी तो पहले उसके बाद चलूंगी खाना बनांगे लिए अभी तक मेरा खाना नहीं बनाये तो साणबीवी भूखी है अभी तक तो चलते हैं खाना बनाने के लिए और खेलो बहुतक तो ब्रस करने जा रही है बस अभी थोड़ी देर बाद उठिये गो तो मेरा पूरा जीतिया नहीं, खर जीतिया करती हूँ अभी, तो मैं साम को में ब्रत अपना खोल लूँगी, और पहले तो अब खाना बनाऊंगी, क्योंकि सब भूक है अभी घर में, तो फिर मिलते हैं थोड़ी देर बाद, तो दोस्तों, आधा गंटा हो चुका है, और चामल भीगो के रखी थी, आधा गंटा हो चुका है, अब इसे मैं चड़ा देती हूँ, क्योंकि टाइम तो बहुत जादा हो चुका है, और डाल बस अभी बनके रेडी हुआ है, तो ये देखे, अब इसमें छोकन लगाना बांक ही है, और जा रहे हूँ, मैं अब सबजी बनाने के लिए, सबजी के लिए रेडी करने के लिए बहुत टाइम हो चुका है, सब भूखे अभी घर में, तो फिर चावल तो चड़ा दी हूँ, और दाल भी रेडी हो चुका है, तो अब मैं सबजी काट लेदी हुँ जल्दी तो आज बनाने जा रही हूँ आलू और पड़वल की कबजी तो आप लोगों ने खाना खाया या नहीं हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं क्यूंकि टाइम तो बहुत हो चुका है और यह रहा आलू हमें जा रही हूँ बनाने तो फिर मिलते हैं थोड़ी देख बाल तब तक में यह काट लेती हूँ इसके पाद तो दोस्तों सब कटके रेडी हो चुका है और तेल भी गरम हो गया है तो चलिए चलते हैं बनाने और दिखाते हैं आपको हमारे यहां कैसा भूजिया बनता है सोचे थी सबजी बनाने के लिए पर बोले सब लोगी भूजिया खाना है तो सिर्फ हलका मुसला डालके इसे भूणेंगे और दिखाते हैं आपको और आपके यहां कैसे भूजिया बनता है आलू परवल का कमेंट करके हमें बता है तो फिर आए दिखाते हैं आपको तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ सुर्फी लाल मिर्च और यह गया थोड़ा जीरा और इसके बाद डालूंगी यह आलू और प्याज जो एक ही में मिला के रखी हूँ तो साधा बनाना है बस ज्यादा मसला वाला नहीं तो इसलिए इसमें में मिला चुकी हूँ यह प्या इसे अलगल करने की कोई ज़रूरत नहीं तो डाल देती हूँ मैं और भी देया पड़ा लूँ तो दोस्तों अब इसे चलाते है अशेचिंग मिला लीमें जुटे तो और आप के रहां केसे बनता है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं दोसको तो इसे धग देंगे थोड़ी देर के लिए लो फ्लेम कर गए तो थोड़ी देर तीन से चार मिनट इसे लो फ्लेम करके धग देंगे और उसके बाद जो नून हर्दी और थोड़ा मसला हैं वो सब डालेंगे हुआ हैं वेल फील दिखाते हैं थोड़ी दिर बाद आपको दोस्तो क्या घरए क्या कर रही हम को कर रही हो कि कर रही हो हमाथ हेहां खाना सपर आक हो भुएओ आपने डॉगी को और में पिंऎकिक हैं तो उसके अं पिंक है है वो देखी है है एलो बोलो तब है आज इस्पूल छुट्टी है ना तुमारा तो बुचिया तो अभी बनी रहा है बस और मैं बस अभी वैसे ही घूम रही हूं हौ तो आप लोगोंने वावाश्टिं किया है या नहीं किसका किसका जितिया अभड है वो दिशक्तिक है वह वो बोल रही है अपने डॉल को खालो नहीं तो ममी मारेगी तो आये सबजी में नमक हल्दी बगेटा डालते हैं तो दोस्तों तीन से चार मिया तक ये लो फ्लेम में फट्षीपा है और अब इसमें डालते हैं नमक और हल्दी और ये गया हल्दी आव आव तो हल्दी और थोड़ा लाल मिर्च का पेस्ट पाउडर सुखी लाल मिर्च का थोड़ा-स और भाट्षीपा है तो बस हलका मस्या में बनाना है और इससे ठख देंगे और थोड़ी फ्लेम हाई कर देंगे ठख के तो दोस्तों गुजिया बनके रेडियो हो चुका है तो अब बंक कर देते हैं तो गुजिया रेडियो हो चुका है और चलते हैं चांदी को फिलाने के लिए बहुत टाइम हो चुका है और सब भूख ले खर में लिए आउ खाना खाने के लिए अगे आ गई आ गई कहना का ओगी तो दोस्तों वह देखिये शान्वी खा रही है और उसे खाने के वक्त, मोवाईल तो चाहिए ही चाहिए पहले मोवाईल देखींगे उसके बाद मुह खोलीगी पिना मोवाईल की खाना नहीं खाती तुम देख रही है आप सब नहीं बोल रहे है बैठ के खाएगी फिर्सो के खाएगी फिरूट के खाएगी बहुत ज्यादा बदमाजी करती है तो दोस्तों आप लोगों ने खाना खाया या नहीं कमेंट करके ज़रूर बताए और मुझे तो नहीं खाना है आज मेरा फास्टिंग है तो मैं साम को बरत कुलूंगी क्योंकि मेरा आधा जीतिया है तो फिर मिलते है थोरी देर बाद और क्या कमेंट तो जरूर करें क्या के खाये आप सब और मैं तो बता चुकी हूं कि मैंने क्या क्या बनाया है और आप सब भी कमेंट करके बताए आपको क्योंकि क्या क्या बनाया है खाने में तो फिर मिलते है थोरी देर बाद तो दोस्तों देखिए सांबी क्या कर रही है क्या हुआ चला कुछ नहीं हुआ चलाओ दो चुट लगे है ठीक हो गया चलाओ उधर से गुम क्या हुआ ठीक है चलाना सीख गई है चलाओ उधर आगे पी चलाओ गुम क्या दा आओ इधर आओ आओ तो आओ तो अब चीख गई तुम चलाने के लिए तो बहुत जल्दी सीख गई गे साइकल कलाने के लिए अभी तीन साल गी है ज्यादा नहीं हुआ है तो पानी है तो फिर मिलते हैं थोड़ी देर बाद तो दोस्तों मैं नहाँ हूं आगे पुजा कर चुकी हूँ जो सामका होता है न वह और खाना भी रेड़ी है तो टाइम अभी हो रहा है आपका आच ठीक हैं शारे आठ हो चुका है और खाना भी रेड़ी है तो भी मस्त खाने ही जा रही थी तो संभी के पापा खा रहे है और मैं भी खाने जा रही हूं तो कि मिलते हैं अगले व्लोग में भूख लगे तो फिर दोस्तों मिलते हैं अगले व्लॉग में आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताएं है ना और लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा सेर करें है ना और हमें बहुत सारा प्यार दें तागि हम और वीडियो बना पाएं तो फिर चलिए मिलते हैं अगले व्लॉग में बाई में कर दो बाई बाई